नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चक्रवात अम्फान की तैयारियों का जायजा लिया। उन्होंने एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की, जिसमें बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हो रहे चक्रवात अम्फान को देखते हुए तैयारियों का जायजा लिया। एनडीआरएफ के महानिदेशक ने सूचित किया कि एनडीआरएफ की 25 टीमों को तैनात किया गया है, जबकि 12 अन्य को तैयार रखा गया है। आईएमडी ने बताया कि चक्रवात अम्फान ने सोमवार को महाचक्रवात का रूप धारण कर लिया। यह उत्तर पूर्वी बंगाल की खाड़ी की तरफ रुख कर सकता है और 20 मई पश्चिमी बंगाल और बांग्लादेश में और हटिया द्वीप के बीच तटों से गुजर सकता है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में उठे तूफान अम्फान झारखंड के कई जिलों में तबाही मचा सकता है। तूफान का सबसे ज़्यादा असर पूर्वी सिंहभूम के बरहगोड़ा, चाकुलिया, गुंडाबांध, मुसाबनी, घाटशिला और पोटका के क्षेत्रों में पड़ेगा। जमशेदपुर में भी तूफान का असर देखने को मिलेगा। इस दौरान बारिश के साथ साथ हवा की रफ्तार 60 से पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा तक चलने के असर है। झारखंड में लॉकडाउन 4.0 में मिली छूट। खबरों के अनुसार केंद्र सरकार की ओर से लॉकडाउन 4.0 में दी गई छूटों का अनुपालन करते हुए झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने लॉकडाउन 1.0 के तहत लागू होने वाले तमाम चीज़ों में छूट देने की इजाज़त दे दी है। यह नियम सोमवार आधी रात से ही लागू है। यह छूट सिर्फ कंटेनमेंट जोन से बाहर ही दी जाएगी। इस छूट में नाई की दुकान को छोड़कर सभी दुकानों खोलने की इजाज़त होगी। झारखंड में आज आठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो जमशेदपुर से एक, चाईबासा से एक, हजारीबाग से एक, गढ़वा से एक, धनबाद से एक, गुमला से एक और लातेहार से दो हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 223 से बढ़कर 231 हो गई, जबकि 127 लोग स्वस्थ हुए और तीन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख छियानवे है, जबकि अड़तीस हज़ार पाँच सौ छियानवे लोग स्वस्थ हुए और तीन हज़ार अठहत्तर लोगों की मृत्यु हो गई। मध्याह्न भोजन का सीधा लाभ बच्चों के खाते में। खबरों के अनुसार झारखंड high court ने स्कूल बंद के दौरान मध्याह्न भोजन का सीधा लाभ बच्चों के खातों में देने को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से प्रार्थी व राज्य सरकार का पक्ष सुना। अधिवक्ता मनोज कुमार ने बताया कि एमडीएम केंद्र सरकार की योजना है। झारखंड में बच्चों को एमडीएम का लाभ दिया जा रहा है। गर्मी के अवकाश में भी इसका लाभ दिया जाएगा। बच्चों के घर जाकर राशन व पकाने का खर्च पहुंचाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि आवासीय विद्यालयों में एमडीएम का लागू नहीं है।
पैदल घर लौट रहे प्रवासी मजदूरों के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। खबरों के अनुसार रांची जिला उपायुक्त राय महिमापत ने हेल्पलाइन नंबर जारी की है। किसी कारणवश पैदल या साइकिल से अपने गंतव्य की ओर जा रहे प्रवासी मजदूरों को हेल्प के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है, जो इस प्रकार है: निन्यानवे पचपन अंठावन छियानवे सतहत्तर, अंठानवे जीरो ग्यारह तैंतीस नौ सौ छियासठ व एक नौ पाँच जीरो पर जानकारी दे सकते हैं। राशन डीलर पर कार्रवाई का आदेश सीएम। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने हजारीबाग के उपायुक्त को मुफस्सिल थाना क्षेत्र के राशन डीलर पर जांच के बाद कार्रवाई करने का आदेश दिया है। मुख्यमंत्री को बताया गया कि आपदा की घड़ी में भी डीलर अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। दुमका में दो बच्चे तालाब में डूबे। खबरों के अनुसार झारखंड की उप राजधानी दुमका में दो बच्चे तालाब में डूब गए। बच्चों के माता पिता मजदूरी करने के लिए दूसरे गांव गए हुए थे। कई बच्चों के साथ नहाने गए दो बच्चे गहरे पानी में डूब गए। यह घटना दुमका जिला के हंसडीहा थाना क्षेत्र का है। लॉकडाउन 4.0 में अमेजन और फ्लिपकार्ट से मंगा सकते हैं मोबाइल व अन्य गैजेट। खबरों के अनुसार लॉकडाउन 4.0 में मिली छूट के अनुसार अब आप किसी भी जोन में मोबाइल और अन्य गैजेट मंगा सकते हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने ई कॉमर्स कंपनियों को non association products red zone में भी डिलीवरी करने की इजाज़त दे दी है। प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए बैठक। खबरों के अनुसार रांची उपायुक्त राय महिमापत की अध्यक्षता में प्रवासी मजदूरों को मनरेगा के तहत रोजगार देने के लिए जिला स्तरीय पदाधिकारियों एवं मनरेगा बीपीएम के साथ समाहरणालय सभागार में बैठक की गई। झारखंड में आज से खुलेगी शराब की दुकान। खबरों के अनुसार लॉकडाउन 4.0 में दी गई छूटों का अनुपालन करते हुए झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने आज मंगलवार से पूरे झारखंड में शराब की दुकानें खोलने की मोहलत दे दी है। शराब की दुकान खोलने का समय शाम सात से लेकर सुबह सात बजे के बाद ही होगा। साहेबगंज की बीजेपी महिला मोर्चा ने किया रजिस्ट्री बंद का विरोध। खबरों के अनुसार एक रुपये में महिला के नाम वाली जमीन रजिस्ट्री की योजना को प्रदेश सरकार द्वारा बंद करने के विरोध में बीजेपी महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष आरती सिन्हा की अध्यक्षता में महिला मोर्चा के सदस्यों ने लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने घरों में ही रहकर हाथों में काली पट्टी बांधकर विरोध जताया। उन्होंने कहा कि महिला सशक्तिकरण विरोधी हेमंत सरकार ने राज्य में महिलाओं की नाम जमीन एक रुपये में रजिस्ट्री योजना को बंद करने का निर्णय लिया है, जो बेहद ही निंदनीय है।
पलामू में एक संदिग्ध प्रवासी मजदूर की मौत। खबरों के अनुसार पलामू जिला के नौडीहा बाजार के एक मजदूर की संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई। जानकारी मिलने पर पुलिस ने शव को पलामू चिकित्सा अस्पताल में भेज दिया है। गुमला जिला से 210 मजदूर मिशन बदलाव की पहल पर कोलकाता से पहुंचे घर। खबरों के अनुसार गुमला जिला के प्रवासी मजदूर कोलकाता से मिशन बदलाव की पहल पर गुमला पहुंचे। कोलकाता में मिशन बदलाव के सदस्य ने मजदूरों को रांची आने की व्यवस्था की। इसके बाद सभी को रांची में स्वास्थ्य जांच कराने के बाद गुमला लाया गया। तुपुदाना से मिली पॉजिटिव का पति दूध का कारोबारी। खबरों के अनुसार रिम्स अस्पताल में भर्ती तुपुदाना की महिला का पति दूध का कारोबारी है। मोहल्ला में लोगों में खौफ का माहौल है। जानकारी के अनुसार पत्नी नर्स है, इसलिए वह संक्रमण की चपेट में आ गई है। पति का सैंपल जांच के लिए भेज दिया गया है। शिक्षा मंत्री को मिली फीस लेने का शिकायत। खबरों के अनुसार शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि कुछ निजी स्कूलों द्वारा लॉकडाउन अवधि में भी फीस लेने की शिकायत मिली है। स्कूलों से फिलहाल मई तक शुल्क नहीं लेने को कहा गया था। इसके बाद भी स्कूल ट्यूशन फीस के अलावा अन्य फीस ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि आवश्यकता हुई तो स्कूलों से उनके आय व्यय की जानकारी मांगी जाएगी। चाईबासा में संक्रमण की दस्तक। खबरों के अनुसार ग्रीन जोन में रहे कोल्हान प्रमंडल के जिला चाईबासा में भी संक्रमण ने दस्तक दे दी है। चाईबासा से पहला संक्रमण पॉजिटिव व्यक्ति मिला है। चाईबासा प्रशासन ने शहर में चौक चौकन्ना और तेजी कर दी है। लोगों को घर से बाहर निकलने पर रोक लगा दी है। लॉकडाउन 4.0 के दौरान नगर निगम में नहीं खुलेगी दुकानें। खबरों के अनुसार झारखंड मुख्यमंत्री Hemant Soren ने लॉकडाउन 4.0 में आर्थिक गतिविधियों में छूट की घोषणा की है। यह छूट कंटेनमेंट जोन से बाहर ही दी जाएगी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने ट्वीट किया और कहा कि आप सभी से आग्रह है कि सरकारी निर्देशों का कड़ाई से पालन करें, आपस में दूरी रखें पर दिलों को जोड़े रखें। झारखंड बनेगा दूध उत्पाद में आत्मनिर्भर, पाँच लाख को रोजगार। खबरों के अनुसार दूध उत्पाद के क्षेत्र में झारखंड आत्मनिर्भर हो जाए तो यहां के पाँच लाख लोगों को रोजगार मिल सकता है। राज्य में प्रतिदिन अंठावन लाख लीटर दूध का उत्पाद होता है, जबकि प्रतिदिन दूध का खपत तिहत्तर लाख लीटर की है। अगर इस कमी को दूर किया जाए तो लगभग पाँच लाख लोगों को रोजगार मिल सकता है।
बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष बनाने का दबाव। खबरों के अनुसार बाबूलाल मरांडी को चुनाव आयोग से मान्यता मिलने के बाद अब विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष की मान्यता देने का मामला एक बार फिर तूल पकड़ने लगा है। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो पर इस मामले को दबाव बढ़ाने लगा है। चुनाव आयोग के मंजूरी के बाद स्पीकर इस मामले को अब अधिक समय तक नहीं टाल सकते हैं। गढ़वा जिला बना हॉटस्पॉट। खबरों के अनुसार संक्रमण मुक्त होने के बाद गढ़वा जिला संक्रमण का नया हॉटस्पॉट बन गया है। गढ़वा जिला में अब शहरों के साथ गांव में भी संक्रमित मरीज काफी मिलने लगे हैं, जिससे जिला में हड़कंप मच गया है। मजदूरों को रोजगार के लिए टाटा स्टील बना रही है योजना। खबरों के अनुसार मजदूरों को रोजगार देने के लिए जिला प्रशासन के साथ टाटा स्टील भी योजना बना रही है। टाटा स्टील के चीफ सौरभ राय ने बताया कि क्वारंटाइन अवधि पूरा करने के बाद मजदूरों से बात की जाएगी। यदि मजदूर यहीं रहकर काम करना चाहेंगे तो उन्हें मनरेगा के तहत मछली पालन, किचन गार्डन क्षेत्रों में काम दिया जाएगा। हिंद पीढ़ी में सैकड़ों अज्ञात पर प्राथमिकी। खबरों के अनुसार हिंद पीढ़ी में शनिवार व रविवार को हुई घटना को लेकर अलग अलग प्राथमिकी दर्ज की गई है। इसमें दर्जनों नामजद और सैकड़ों अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। तिरुपति में फंसे 3540 मजदूर, अर्जुन मुंडा ने सीएम को लिखा पत्र। खबरों के अनुसार आंध्र प्रदेश के तिरुपति में झारखंड के 3540 मजदूर फंसे हैं। इन सभी मजदूरों का स्थानीय जिला प्रशासन ने रजिस्ट्रेशन भी कराया है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखा है। स्वास्थ्य सचिव का आदेश, सभी डीसी कंटेनमेंट जोन की अधिसूचना जारी करें। खबरों के अनुसार सभी जिला से डीसी नए सिरे से कंटेनमेंट जोन की अधिसूचना जारी करेंगे। इसके अनुसार ही जिलों में लॉकडाउन 4.0 का छूट मिलेगा। यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन कुलकर्णी ने दी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। थैंक.